हाय हाय बहू, आज मैं बहुत थक गई। जल्दी जल्दी नींबू पानी दे दे मुझे। ठीक है माँ जी, अभी लाती हूँ। फिर कुसुम विम लिक्विड लेकर उसे पानी में मिलाती है। ये दृश्य देखकर रामोला चौंक जाती है। अरे ओ बैल बुद्धि बहू, तेरी अक्ल क्या घास चरने गई है क्या? अरे ये दिवाली में मिला हुआ फ्री का विम बार लिक्विड क्यों पिला रही है मुझे तू? अरे माँ जी, क्या आप भी, मुझे तो लगता है कि आप ही की अकल घास चरने गई है। भूल गई क्या? अभी अभी तो आपने कहा कि नींबू पानी दे दे, वही तो दे रही हूँ। विम बार लिक्विड में सौ नींबुओं की शक्ति होती है, मैं तो बस अपने नींबू की बचत कर रही हूँ। <laughs> उठा ले रे ऊपर वाले, उठा ले मुझे, मेरे ही नसीब में ऐसी बहू क्यों लिखी है तूने? रामोला अपना सर पकड़ लेती है। दरअसल रामोला की बहू कुसुम बहुत कंजूस और लालची स्वभाव की होती है। वो हर वक्त बस कंजूसी ही करती रहती है, जिससे सभी को परेशानी होती है। एक दिन जब बिजली का बिल दो हजार आता है, तब दो हजार, इतना ज्यादा बिल? अरे किसके बाप ने ये बिल बनाया है? कौन है वो गधा? तभी कुसुम का पति हेमंत और ससुर चंपकलाल आते हैं और कहते हैं, कुसुम, अरे भाग्यवान, दो हजार रुपये हम मिडिल क्लास लोगों के लिए सही है, उसमें इतना हैरान होने वाली क्या बात है। हाँ कुसुम बहू, हेमंत सही कह रहा है। नहीं, अगर हम यूं ही सोचते रहे तो यूं ही पैसे पानी की तरह हमारे हाथ से बह जाएंगे। अब से दिन और रात दोनों टाइम पंखे और लाइट्स बंद ही रहेंगी। जब जब ज़रूरत होगी तभी उन्हें ऑन किया जाएगा। अरे नास पीटी कल मुही, इस भट्टी में भून कर जलाना चाहती है क्या हमें? माँ जी, गर्मी का मौसम गया, अब बरखा रानी बरसने लगी है। घर तो बिना पंखे के भी ठंडा ही तो लग रहा है, इसीलिए ज़्यादा नखरे मत करो अभी, और मुझे घर और मेरी गृहस्थी अच्छे से संभालने दो। हाँ। कुसुम को उसके घर वाले बहुत समझाते हैं, लेकिन कंजूस कुसुम दिन रात फैन और लाइट्स बंद ही रखती है और वो सिर्फ खाने पीने के टाइम पर ही उन्हें ऑन करती है। एक दिन जब हेमंत ब्रश करने जाता है, तभी वो देखता है कि टूथपेस्ट तो ख़त्म हो चुकी है। अरे ये क्या, ये टूथपेस्ट तो ख़त्म हो चुका है, अब मैं क्या करूं? अब तो मुझे नया टूथपेस्ट लाना ही होगा। फिर हेमंत टूथपेस्ट खरीदने निकल ही रहा होता है, तभी कुसुम काली बिल्ली की तरह उसका रास्ता काटती है और उससे कहती है, खबरदार अगर तुमने फिर से हमारी दुकान से टूथपेस्ट लाया तो। लेकिन कुसुम, दुकान तो हमारी ही है, तो तुम इतना क्यों तिलमिला रही हो? दुकान हमारी है तो क्या हुआ, तुम जब चाहे मुंह उठाकर सामान खरीदने चले जाओगे क्या? चलो मैं तुम्हें टूथपेस्ट में से पेस्ट निकाल कर देती हूँ। फिर कुसुम बेलन से टूथपेस्ट को दबा दबा कर उसमें से बचा कुचा पेस्ट निकालती है और हेमंत के ब्रश पर लगाती है। ये देखो, निकला ना पेस्ट, बच गए ना हमारे पैसे। <laughs> हे भगवान, तुम और तुम्हारी कंजूसी, दोनों का कोई जवाब नहीं। अरे जवाब के लिए पहले सवाल तो पूछो। <laughs> जाओ ब्रश कर लो, दुकान खोलने में देरी नहीं होनी चाहिए। दिन ब दिन कुसुम की कंजूसी बढ़ती ही जा रही थी। एक दिन जब हेमंत, चंपकलाल और रामूलाल एक रिश्तेदार से मिलकर घर वापस आ रहे होते हैं, तभी उन्हें पड़ोसन अंगूरी का फोन आता है। हाँ भूखी है। मेरा मतलब बोलिए अंगूरी बहन, क्या हुआ? मीठे अंगूर की कसम रामोला बहन, आपके घर से तो काला काला धुआं निकल रहा है, लगता है आपके घर में आग लग गई है। जल्द से जल्द फायर ब्रिगेड वालों को बुलाइए। क्या ये आप क्या कह रही है अंगूरी बहन? आप जरा ध्यान रखिए, हम अभी आ रहे हैं। कहीं मेरी बहू का आज काम तमाम ना हो जाए। शुभ शुभ बोलो माँ। अरे ओ टैक्सी वाले भैया, जल्दी चलाओ टैक्सी। फिर हेमंत, चंपकलाल और रामूला जब घर पहुंचते हैं तभी देखते हैं कि कुसुम घर के अंदर लकड़ी का चूल्हा जलाकर उस पर खाना बना रही है। हे भगवान, अरे कुसुम बहू, तू क्या पागल हो गई है क्या? अरे कोई भला अपने ही घर में चूल्हा जलाता है क्या? इससे अगर कुछ कम ज्यादा हो गया तो तू भरपाई करके देगी क्या? कुछ कम ज्यादा होगा तब ना। क्यों गरम तवे की तरह तप रही हो आप? ठंडे बर्फ की तरह ठंडी हो जाओ, वरना मैं ही आपको ठंडी कर दूंगी। लेकिन कुसुम, तुमने ये चूल्हा क्यों जलाया है? हेमंत, हमारे घर पर हर महीने की बीस तारीख को गैस भरा जाता है, लेकिन इस बार गैस छः दिन जल्दी ख़त्म हुआ है, इसीलिए मैं अगले छः दिनों तक ऐसे ही चूल्हे पर खाना बनाऊंगी। चलो मैं तो जा रही हूँ शर्मिला भाभी से चीनी और गौरा भाभी से थोड़ा आटा लेने, और इसी तरह से मैं अपने घर के राशन की बचत करूंगी। लेकिन बहू, चीनी और आटा तो घर पर है ना। अरे माँ जी, अगर उनसे नहीं मांगूंगी तो हमारे घर के राशन की बचत कैसी होगी? बहू, तुम्हारी एक कंजूसी एक दिन हम सबको ले डूबेगी, देखना तुम। अपने पति के राशन की दुकान होने के बावजूद भी कुसुम आसपास में जाकर राशन इकट्ठा करती है और इसी तरह अपने सारे खर्चे बचाकर कंजूसी कायम रखती है। एक रात अचानक से जब रामोला नींद से जगती है तभी वो रसोई में पानी पीने जाती है और वहां की खिड़की से वो अपनी बहू कुसुम को हाथ में लालटेन लेकर जाते हुए देखती है। उसे इतनी रात गए देखकर रामोला बहुत डर जाती है। हाय हाय, ये कुसुम बहू चुड़ैल की तरह इतनी रात गए कहाँ जा रही है? आखिर कुसुम कहाँ जा रही होगी? जानने के लिए हमारा अगला episode देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।